नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका CP Smart Classes में दोस्तों UPB8 के चातरों के लिए बहुत बड़ी खुसक्षबरी है काउंसलिंग की डेट घोसित कर दिया गया है और इसका सब्सक्राइब पूरा काउंसलिंग का स्टुडियों भी घोसित कर दिया गया है दोस्तों काउंसलिंग के पहले ऊंसलिंग क्या बताता हैं आप को क्या गल्ति आपको नहीं करनी है दोस्तों पांच लात चांचाट हजार तीन सो निन्जान नवे चात्र जो परिच्छा में भाग दिये थे उनके लिए आज बहुत एच्छी खबर है इनकी रहें के जो है वंतिस माई को डिसाइट कर दी गई थी और अभी तक काउंसलिंग इनकी शुरू नहीं हो रही थी तो काउंसलिंग का स्टिडिव दिखेगा आप जाकर वहां पर इस विदाले की साइट पर देख सकते हैं काउंसलिंग की पूरा-फुरा स्टिडिव वहां पर दिया हुआ है च्छेतारी से कॉंसलिंग शुरू हो जाएगी, दो चरणों में कॉंसलिंग चलेगी, पहले चरण में 6 तरी को सुरू होगी कॉंसलिंग जो तो उसमें 6 से 18 जूल पहला चरण है और दूसरा चरण है 15 से 18 जूल रैंक के हिसाब से आपको किस चरण में पाइटिसिपेट करना है यह आपको आयो की वेबसाइट पे मिलेगा, 6 से 18 जूल शुरुवात की रैंक वाले करेंगे और 15 से 18 जूल पीछे की रैंक वाले लोग इसमें पाइटिसिपेट करेंगे और इन दो चरणों में अगर आपकी कॉंसलिंग छूट जाती है तो आपको एक मौक का और भी लेगा 28 जून से लेके 8 जुलाई तक पूल कॉंसलिंग कराई जाएगी इस पूल कॉंसलिंग में भी आपको कॉलेज एलाट किया जाएगा तो जो कॉंसलिंग शुरू और ये 6 तारिश से जो कॉंसलिंग शुरू और ये उसमें शुरुवात के 3 दिन रेजिस्टेशन करने के दिया जाएगा ये गलती मत करें कि आप रेजिस्टेशन करने में देर कर दें तीन दिन ही आपको केवल मिले हैं और चाथरू संगे आप देखी रहें कितने करीब 2,12,006 पहले चरण की कॉंसलिंग में पाइटिसिपेट करेंगे इसलिए 2,12,006 केवल 3 दिन मिला है आप रेजिस्टेशन में टाइम मत बेस्ट कीजिए और रेजिस्टेशन आप सबसे बड़ी प्रॉलम होती है अगर आपने गलत कालेज चैन कर लिए तो आपको मन पसंद कॉलेज नहीं मिलता है अगर आपको कोई भी प्रॉलम है किसी भी प्रकार की हेल्प चाहिए तो आप पूछ सकते हैं कमेंट करके और एक इसका वाट्सेप ग्रूप भी हमारे पास चल आया है उस वाट्सेप ग्रूप को आप जोईन कर सकते हैं वहां आपकी तरह सेलेक्टेड लोग है वह आपकी हेल्प करेंगे कि कोई साक्वालेज अच्छा है आप लोग आपस में सेलेक्ट करने के बार फिर दो दिन और मिलेंगे आपको फेज जमा करने की प्रकरिया में पूरी करने के लिए तो 3 प्लेस 3 प्लेस 2 की प्रकरिया है तिन दिन आप रेजिस्टेशन करवाई तिन दिन कॉलेज चैन कीजिए दो दिन में फेज जमा किजिए इसकी बाद पहले सब्सक्राइब को पहले से माइंड मेकप करके रखना पड़ेगा कि हमको कॉलेज भी चुनना है उसी के टाइम पर और एक जुलाई से सत्र शुरू कर दिया जाएगा जो आपका कॉलेज का सत्र है वह एक जुलाई से सुरू कर दिया जाएगा इस बीच में अगर कुछ लोग छूड जाते हैं तो अठाई जुम से लेके आठ जुलाई तक पूल काउंसलिंग करा जाएगी आप उसमें पाटिस्पेट कर सकते हैं तो दोस्तों यह थी अपडेट बीच की काउंसलिंग से सम्बंधित यह गुपने हुझे आप लोगों के लिए मिलते हैं नेक्ट वीड